हाई अव्रिवान मैं आपको दोस्टा है स्वागत करता हूँ अपने चैनल पे आज आ रहे है टेक न्यूस नंबर 111 वान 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 तो शुरू करते हैं बड़या बड़या टेक न्यूस मौर्निंग में मैं डाल थी रेड्मी के 30 प्रो की अन्बोक्सिंग अगर आपने नहीं देखी तो आई में दे दी है आप देख सकते हैं बहुत ही बड़या फोन है जूम एडिशन की डाली है स्टैंडर एडिशन की भी जल्दी आ जाएगी हमारे चनल पे तो शुरू करते हैं आज की बड़या बड़या गर्माकरा टेक न्यूस पहले नूस की बात की जबत ओपो रेनोस टू लास्ट येर चायना में लाउंच होगा था बहुत ही बड़या प्राइस बहुत बड़या फेक्स की साहत हुआ होते हैं नेक्स न्यूस की बात कीज़े तो रियल मी वाच आज मनूर आज मादव सेट ने इक वीडियो सामने में आई थी जिसमें उन्होंने एक वाच दिखाई थी और कहा था कि जल्दी आपके हाथ में भी हो सकती है तो मतलब इनकी वाच रेडी है स्क्वेर वाच है काफी हद तक मी वाच, एपल वाच, ओपो वाच की तरह है और मेरे साब से बश्टिट वाच होगी शायद अंडर 10,000 आज है 10-15,000 के चांसे है अगर ज़्यादा फीचर्स मिलेंगे तो ज़्यादा प्राइस हो सकता है तो मैं रेली एक्साइटीड हूँ रियल में टककर तो दे रहा है शाउमी को तो देखते हैं क्या कमाल करते हैं स्मार्ट वाच इंडस्री में नेक्स्ट न्यूस की बात कीज़े तो रियल मी की आ रही है रियल मी चाइना रियल मी का चाइना का जो CMO है आज उसने एक मजाक में का कि 2020 में फ्लाक्षी फोन के हाई रिफ्रेश रेट हो होगा तो भई यह तो बात सही है इस बार इनोंने 60 हर्स के यूज किया मगर मुझे तब भी फोन काफी पसंद आया है नेक्स न्यूस की बात कीज़े तो मेजू मेजू ने कंफर्म किया जो मेजू 17 होगा उसमें औरियो स्टाइल नहीं आएगा उसमें होरिजॉंटल स्टा कि मास्क की बहुत शौठेज होई थी बहुत जगेंज चाइना में अभी इसपेशली बहुत प्राइस इंक्रीज हुत है तो शाओम बी ये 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 तौइ-शी मास्क बनाने वाला है वैजसे शाओम बए पहले भी मास्क लाता है अपनी नग निया तरह का मास्क ला रहा है तो next news की बात कीज़ए तो Vivo S6, Vivo S6 Sinos 980 बे आएगा 5G phone होगा और इस मत की 26 तारी को यह launch हो रहा है, मतलब कल और इसमें Geekbench score सामने आ है, single core 694 और multi core आया है, 1850 के पास, 6.44 इंच की screen होगी, और 32 MP का front camera मिलेगा 48 plus 8 plus 2, Oreo style में इसका rear camera मिलेगा, phone बढ़िया है, price बढ़िया हो, तो ही बात है, Vivo Z6 20,000 के पास आया था 21,22 के, तो देखते हैं यह किस price बे आता है, next news की बात की ज़ए तो Honor, Honor 30S की live picture सामने आ यह, देखने में काफी बढ़िया लग रहा है, 30 March को यह भी आ रहे, Kirin 820, new processor के साथ आएगा, जो काफी बढ़िया mid range processor हो सकता है, तो देखते हैं यह phone इंडिया में आता है या नहीं आता, next news की बात की जायता, Royal, जो पहली company थी जिसने foldable phone बनाया था, वो थी Royal, उसका Royal Flexi Pie 2 की आज announcement की है, इसमें कहा रहे हैं, 3rd generation Cicata Wing Screen यूज की गई है, और जो इसकी brightness 50% higher है, जो Flexi Pie पहला था, तो भई यह काफी बढ़िया लग रहा है, मगर मेरे साब से इतने महेंगे phone, more than 1 lakh के phones के लिए, Royal Flexi Pie पे कोई invest नहीं करेगा मेरे साब से, बागे देखते हैं, कहा रहे हैं, यह second quarter, next month यह भी आ सकता है, next news की बात की जाए तो बहें Lenovo, Lenovo Gaming Phone, जी हाँ Lenovo Gaming Phone Legion के एक picture सामने आई है, और कहा रहे हैं इसमें 5050 mH की बैटरी हो सकती है, देखने में थोड़ा cool लग रहा है, April में इसके भी chances थे हैं, यहां Gaming Phone आ रहा है, Black Shark, Nubia के बाद, वैसे ROG 3 के भी chances हैं, next month आने के लिए, तो देखते हैं Lenovo Gaming में कुछ कमाल करता है, करता है या तो इंडिया में लाता है, नहीं लाता, next news की बात की जा तो आ रही है, Xiaomi की Xiaomi Mi 10, जो 31st, March को आना था, वो भी postpone है, जैसे आपको पता है, किस दिन का lockdown है, और घर रहने को का है, कुछ कोरियर, कुछ भी नहीं खुला, तो अगर वो event कर भी देते हैं, तो आप buy नहीं कर पाते, कुछ भी नहीं हो पाता, तो बैटर सा और उने postpone कर दिया है, तो मतलब अब य आर्जो सीरीज, उसके बाद फिर रेड्मी नोट 9 प्रो मैक्स, और अब ये, तो सब कुछ टिले हो गया है इंडिया में, निक्स्ट और लास्ट न्यूस की बाद की जो रेड्मी के 30 प्रो, रेड्मी के 30 प्रो 12 GB वेरिंट जल्दी आएगा, 512 GB स्टोरिज के साथ, मगर चारहजार आपे इंडियर बाद 40,000 से उससे उपर हो सकता है, तो उससे अच्छा मी टैन क्यों ना लें, मी टैन का एक मैं कंपैरिजन बना रहा हूं, मी टैन वर्सेज रेड्मी के 30 प्रो जूम एडिशन, क्योंकि 200 यूँआन बाद 200, 200 का फर्क है दोनों के प्राइस में, और ये श्याद इंडिया में भी आएंगे, तो काफी लोगों के कमेंट आ रहे थे, जन बॉक्सिंग और मुझे इंस्टाग्राम पर भी और ट्वीटर भी मेसेज आते, कि ये एक कंपैरिजन बनाओ, इन दोनों फोन्स का क्या-क्या फीचर्स डिफरेंट है, तो मैंने बन जरू कीजिए, न्यूँ है चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिए, मिलते हैं कल अगले वीडियो में, जहन बंदे मातरम, शुब रातरी